The Kingdoms Of Ruins का एपिसोड नंबर फोर के शुरुआत में हमें स्पेस का सीन दिखा जाता है और फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें एडोनिस को दिखा जाता है, जो कि एक बेड के ऊपर दर्द के मारे मानो तड़प रहा था और उसका अराउंड काफ़ी सारी लड़कियाँ थी जो कि बहुत ज़्यादा टेंस थी। एडोनिस का यह हालत देख के एडोनिस का body temperature, pulse rate, blood pressure सब कुछ काफ़ी ज़्यादा हाई था। इतना ज़्यादा प्रेशर एक नॉर्मल ह्यूमन बॉडी कभी भी नहीं झेल सकता था। लेकिन तभी वहाँ पर एक मिडिल एज लेडी आती है और वहाँ पर जितने भी लड़कियाँ खड़ी हुई थी उनको कहते हैं कि इतना जल्दी हार मत मानो। और ये लेडी और कोई नहीं बल्कि मैडम ओफीलिया खुद थी। और उसके बाद वो आते ही एडोनिस के सर के ऊपर अपना फिंगर रख के एक मैजिक का स्पेल कास्ट करती है, जिसकी वजह से जो एडोनिस का माइंड था वो फिर से नॉर्मल स्टेट में आ जाता है। और फिर हमें ब्रॉडर पिक्चर दिखा जाता है जहां पे एडोनिस का अराउंड काफी सारे लेडी जो कि असल में विचेस थे वो लोग और मैडम ओफीलिया वहां पे खड़े थे और उसका ट्रीटमेंट कर रहे थे। और फिर जो एडोनिस था उसको सारा चीज़ याद आता है और वो मन ही मन कहता है कि क्लोई। और तभी एकदम से हमें पास्ट का सीन दिखा जाता है जहां पे उसी बैटल फील्ड में एडोनिस को एकदम से होश आता है और वो अपना आंखें खोल के अपने सामने अपना ही डेड बॉडी और कटा हुआ सर देखता है। वो एकदम से डर जाता है और तभी पीछे से वही फीमेल सोल्जर कहती है कि रेप्लिकेशन मैजिक। और ये सुनने के बाद एडोनिस एकदम कंफ्यूज हो जाता है। वो कहता है कि ये सब क्या चल रहा है और तुम कौन हो। और फिर वो लड़की अपना असली आइडेंटिटी रिवील करती है। वो बताती है कि मेरा नाम एना है और मैं भी एक विच हूँ और मैं डोरोका के साथ ही इस किंगडम में आई थी और हमारा जो काम है वो है कि फिर से क्लोई को रिवाइव करना और हमारा प्लान एकदम ढंग से सक्सेसफुली क्योर हो रहा है। मैं तुम्हें सब कुछ बाद में बताऊंगा लेकिन अभी मुझे तुम्हें यहाँ से बचाना होगा। और फिर वो एकदम से मैडम ओफीलिया को याद करती है और अगले ही मोमेंट पे एडोनिस के पूरे शरीर के अराउंड एक बैंडेज का बॉल बन जाता है और वो एकदम आसमान में गायब हो जाता है। और फिर सीन फिर से प्रेजेंट में आता है। एडोनिस को सारा चीज़ याद आता है और वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। वो आगे चलने की कोशिश करता है लेकिन वो एकदम नीचे गिर जाता है। और तभी मैडम ओफीलिया आके उसको हग करते हैं और कहती है कि thank you कि तुमने हमारे लिए इतना ज़्यादा फाइट किया। लेकिन एडोनिस को अभी भी कुछ बिलीव ही नहीं हो रहा था और कहता है कि तुम लोग कौन हो और मैं अभी कहाँ पे हूँ। और फिर मैडम ओफीलिया बताती है कि तुम अभी किंगडम ऑफ विचेस में हो। एडोनिस अभी तक पूरी तरीके से रिकवर नहीं हुआ था, इसीलिए एक विच उसको व्हील चेयर में पूरा किंगडम घुमा रही थी। और तभी उसको और भी काफी सारे विचेस मिलते हैं जो कि एडोनिस को काफी ज्यादा thank you कहते हैं क्योंकि उसने इतनी ब्रेवली फाइट किया है और अभी भी सर्वाइव कर रहा है और धीरे धीरे इंप्रूव भी कर रहा है, क्योंकि अगर एडोनिस चला जाता तो क्लोई को कभी भी रिवाइव नहीं किया जा सकता था। और ये सुनने के बाद एडोनिस एकदम शॉक था क्योंकि इन लोगों को भी क्लोई के बारे में पता है। और उसके बाद वो विच एडोनिस को मैडम ओफीलिया के पास लेके जाती है और वहां पे मैडम ओफीलिया एडोनिस को बताती कि कुछ ऐसे रिलम है, कुछ ऐसे जगह है जहां पे ह्यूमंस का एंटर करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। और एडोनिस तुम्हें पता नहीं होगा लेकिन तुम्हें यहाँ पे लाने के लिए हमने बहुत ज्यादा मशक्कत किया है और इसीलिए तुम्हारे बॉडी के ऊपर थोड़ा नेगेटिवली इफेक्ट पड़ा है। और ये सब सुनने के बाद जो एडोनिस था वो पूछता है कि लेकिन तुम लोग ने मेरे को यहाँ पे लाया ही क्यों है। जो सुनते ही मैडम ओफीलिया बताती है कि हमने तो बस तुम्हें यहाँ पर इन्वाइट किया है क्लोई के अप्रेंटिस। और ये सुनने के बाद एडोनिस एकदम शॉक था और कहते हैं कि क्या आपको भी क्लोई के बारे में पता है? और फिर वो कहते हैं कि ऑब्वियसली क्लोई एक काफ़ी पावरफुल और एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर विच थी, वो सबसे ज़्यादा प्यारी विच थी, सब उसे काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो हमारे इस किंगडम ऑफ विचेस को छोड़ के चली गई। ये सुनते ही एडोनिस कहते हैं कि वो चली नहीं गई बल्कि उसे निकाला गया है क्योंकि उसने एक ह्यूमन बॉय को मैजिक यूज़ करना सिखाया है। और ये सुनते ही मैडम ओफीलिया कहती है कि मुझे पता है कि तुम्हें भी ऐसा ही महसूस हो रहा होगा, लेकिन सच्चाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखो, हम विचेस के लिए हमारा सोल और हमारा मैजिक दोनों ही सेम है, दोनों ही इनसेपरेबल है और गॉड ने हमें मैजिक इसीलिए दिया है ताकि हम मैनकाइंड का ही हेल्प कर पाए। लेकिन फिर भी एक बच्चे, एक ह्यूमन बच्चे को मैजिक सिखाना एक बहुत ही बड़ा टैबू टॉपिक है। और इवन जब क्लोई ने तुम्हें एज अ अप्रेंटिस चूज किया था, सबने उसे काफ़ी मना किया था, लेकिन फिर भी वो किसी का बात नहीं मानी और वो तुम्हारे साथ ही कंटिन्यू किया। और ये सब सुनने के बाद ही जो वहाँ पर एडोनिस वो कहते हैं कि ठीक है, मुझे ये सब नहीं जानना, क्या हम कुछ और बारे में बात कर सकते हैं? और तभी जो वहाँ पे ओफीलिया थी वो अपने मैजिक से फिर से वही एडोनिस का जो क्विल था, जो पेन था मैजिकल, उसको एकदम अपने हाथ को ऊपर लाता है। एडोनिस देख के इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है कि वो एकदम आगे बढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन वो नीचे गिर जाता है। एडोनिस कहता है कि प्लीज़ ये मुझे वापस दे दो। और तभी ओफीलिया बताती है कि ये एक मास्टरपीस है, मैं श्योर हूँ कि ये चीज़ क्लोई ने ही तुम्हें दिया होगा। और फिर वो चीज़ वो एडोनिस को वापस कर देता है और एडोनिस उसको एकदम हक करता है और कहता है कि उसके अलावा मुझे ये और कौन ही दे सकता है। और फिर एडोनिस कहता है कि लेकिन मैडम ओफीलिया, क्या आप सच्ची में क्लोई को वापस ला सकते हो? और ये सुनते ही ओफीलिया बताती है कि विचेस कभी भी झूठ नहीं बोलते। और ये सुन के एडोनिस को बहुत ही ज़्यादा रिलीफ फील होता है, लेकिन तभी अचानक से उसको कुछ अजीब सा महसूस होता है, उसे एक out of the world situation feel होता है। और इसके बाद ही मैडम ओफीलिया उसको सारा चीज़ रिवील करके बताती है कि अभी वो लोग एक दूसरे रिलेम में है, वो लोग अर्थ में नहीं बल्कि एक स्टार के ऊपर अपना कॉलोनी बना के लिव कर रहे हैं जो कि मैनकाइंड के द्वारा अनरीचेबल है। और इस नए कॉलोनी का नाम है लूना मिलिया। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है मैडम ओफीलिया एडोनिस को उस कॉलोनी से थोड़ा बाहर लेके जाता है और फिर वो अर्थ की तरफ पॉइंट करके दिखाती है कि जो साइंस है वो ह्यूमन का सबसे वर्स्ट नेचर को अनलीश कर दिया है और इसीलिए अभी जो गॉड ने पूरा मैनकाइंड बनाया था, जो पूरा बैलेंस बनाया था, वो चीज़ अभी बिगड़ गया है। वो दिखाती कि कितने सारे विचेस जो कि कोई भी हार्म नहीं किए थे ह्यूमंस का, वो मर चुके हैं और उनका जितना भी टोम था वो भी वहीं पे था। और उसके बाद ओफीलिया एडोनिस को एक स्पेशल ट्री के पास लेके जाती है जिस ट्री का नाम था ट्री ऑफ लाइफ। और यही ट्री रिस्पॉन्सिबल था जितने भी विचेस है उनके बर्थ का और इवन उनके रीबर्थ का। इसी ट्री का जो एक मैजिकल फ्रूट है, उसी फ्रूट के मदद से जितने भी विचेस है वो लोग पैदा होते हैं और इसी फ्रूट के अंदर से फिर से क्लोई रिवाइव हो सकती है। और ये सब सुनते ही एडोनिस एकदम हैरान रह जाता है। वो दिमाग में क्लोई के बारे में ही सोचे जा रहा था और एक फ्रूट के पास जाके पूछता है कि मैडम ओफीलिया, क्या यही क्लोई है, क्या इसी से क्लोई निकलेगी? लेकिन तभी ओफीलिया बताती कि नहीं, ये बस एक नॉर्मल विच है जो कि जस्ट बॉर्न होने वाली है।
अगर तुम्हें क्लोई को वापस लाना है तो उसके लिए हमें तुम्हारे पावर को यूज़ करना होगा। और ये सुनते ही एडोनिस पूछता है कि लेकिन ऐसा क्यों? और फिर मैडम ओफीलिया बताती है कि यही है मैजिक, तुम अपने मैजिक की मदद से कोई भी थॉट्स को मटेरियलाइज कर सकते हो। अगर तुम अपना मैजिक को ढंग से यूज़ करोगे तो तुम अपने मेमोरीज को एग्जाम्पल के हिसाब से लो, तुम अपने मेमोरीज को इस सीड के अंदर इंसर्ट कर सकते हो और तुम्हारा जितना भी क्लोई के बारे में मेमोरीज है वो सब इस फ्रूट के अंदर जाएगा और अंदर जो विच है वो और कोई नहीं बल्कि अल्टीमेटली क्लोई ही बन के निकलेगी। और फिर मैडम ओफीलिया वहाँ से चली जाती है और कहती है कि जब तुम रेडी होगे मेरे को बता देना, मैं सेरेमनी को स्टार्ट कर दूंगी। और उसके बाद हमें दिखा जाता है एडोनिस वहीं पे लेट जाता है और कंटिन्यूसली क्लोई के बारे में ही सोचे जा रहा था। लेकिन तभी वहाँ पे एना आती है और ये देखने के बाद एडोनिस कहता है कि तुम वही लड़की हो ना जिसने रेप्लिकेशन मैजिक का यूज़ किया था, anyways thank you so much. और ये सुनने के बाद ही जो एना थी वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और एकदम उसके सर के पास एक लात मारती है और कहती कि तुम तुम सिर्फ इतना ही कहोगे डोरोका तुम्हारे लिए आज इस दुनिया में नहीं रही है, सिर्फ तुम्हारे लिए, और तुम अभी ये सब कह रहे हो। लेकिन तभी एडोनिस एकदम उठ जाता है और कहता है कि देखो इसमें मैं क्या ही कर सकता हूँ अगर डोरोका अभी जिंदा नहीं है, और वैसे भी ये तो तुम लोगों का ही प्लान था, है ना। और फिर वो वहां से चलने लगता है। लेकिन तभी एना पीछे से कहता है कि देखो तुम ह्यूमंस काफ़ी ज़्यादा सेल्फिश हो, जब तक कि तुम अपने इस मैजिक को यूज़ कर सकते हो और तुम्हारे पास ये ट्री है, तुम अपने मास्टर को हर बार रिवाइव कर सकते हो, लेकिन हमारा क्या, हम अपना लाइफ तुम्हारे जैसे इंसान को बचाने के लिए रिस्क में क्यों ही डाले थे। और ये सुनते ही एडोनिस एकदम पीछे घूमता कहता है कि क्यों डाले थे, क्योंकि तुम लोग क्लोई को यूज़ करना चाहते हो अपने एडवांटेज के लिए, इसलिए तुमने मेरे को बचाया है, तुम लोग मेरे पावर को यूज़ करना चाहते हो। और ये सब सुनने के बाद एना कहती है कि तुम यह क्या कह रहे हो। और तभी हमें एडोनिस और डोरोका के बीच में लास्ट कन्वर्सेशन को दिखाया जाता है, जहाँ पर डोरोका एडोनिस से कहता है कि एडोनिस प्लीज़ प्लीज़ मेरा बात को मानो, ये जो विचेस है इनका प्लान है क्लोई को यूज़ करना, और इसीलिए तुम जितना जल्दी हो सके क्लोई को लेके किंगडम ऑफ विचेस से भाग जाना। और उसके बाद सीन फिर से प्रेजेंट में आता है। एडोनिस बताता है कि इस एरिया के एक्सट्रीम कंडीशन में तुम लोग बिना कोई प्रोटेक्टिव शूट के जिंदा रह सकते हो, तो इसका कोई भी सेंस नहीं बनता कि तुम लोगों ने इतना ज़्यादा टाइटली एनक्लोज्ड फैसिलिटी क्यों बनाया है। लेकिन अभी मुझे सब कुछ समझ में आ चुका है, ये असल में एक केज है, केज है ह्यूमंस के लिए। तुम लोग किसी भी ह्यूमंस को यहाँ पे एज अ स्लेव यहाँ पे टेलीपोर्ट कर सकते हो स्पेस टेलीपोर्टेशन के द्वारा, और यहाँ पे लाके तुम उन ह्यूमंस को रिटर्न समनिंग मैजिक सिखा सकते हो जस्ट मेरे जैसे, और फिर उनको as a man power humans के अगेंस्ट ही यूज कर सकते हो ह्यूमंस को हराने के लिए। और तुम लोग क्लोई को इसीलिए वापस लाना चाहते हो क्योंकि सिर्फ क्लोई ही ये क्विल बना सकती है। और ये सब सुनने के बाद वहाँ पे जो एना थी वो एकदम शॉक्ड हो जाती है और वो कहती है कि हे तुम ऐसे नहीं जा सकते, अभी जब तुम्हें सब कुछ पता है तो प्लीज़ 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 हमें हेल्प करो, हमारे इस प्लान को एग्जीक्यूट करने में मदद करो, नहीं तो नहीं तो हमारा मरना, डोरोका का मरना कोई सेंस नहीं बनाएगा। और एडोनिस ये सब सुनने के बाद कहता है कि इतना दूर आने के बाद मैं अपना माइंड तो चेंज नहीं करने वाला, मैं क्लोई को रिवाइव करने वाला हूँ और फिर वो जैसी विश करेगी मैं भी वैसा ही करूँगा। लेकिन अगर क्लोई प्लान के मुताबिक चलने से इनकार कर दे तो पूरा विचेस ही मेरा एनिमी बन जाएगा। और फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है जो मैडम ओफीलिया थी और वहाँ पे जितने भी बाकी के विचेस थे वो सब उस रिचुअल को परफॉर्म करने के लिए तैयार थे। वो लोग अपना मैजिकल पावर को कास्ट करते हैं और फिर मैडम ओफीलिया कहती कि एडोनिस तुम आगे जाओ और फिर तुम अपना मेमोरी मैजिक कास्ट करो। और जैसे ही एडोनिस आगे बढ़ता है वो फिर से अपना रिटर्न समनिंग मैजिक यूज़ करता है और अगले ही मोमेंट पे वो अपना जितना भी मेमोरी था, हर एक मेमोरी क्लोई के बारे में वो एक मेमोरी समनिंग मैजिक के द्वारा उस सीड के अंदर डाला जा रहा था। एडोनिस हर वो हैप्पी मोमेंट्स के बारे में याद करता है जो कि वो क्लोई के साथ बिताया था। एडोनिस याद करता है कि कैसे क्लोई बहुत ही अच्छी तरीके से उसको पढ़ाया करता था, उसको सिखाया करता था। ये सब एडोनिस के लिए मानो एक ड्रीम जैसा था। एडोनिस उस मोमेंट के बारे में भी सोचता है जहाँ पे वो एक बार गलती से ही क्लोई जब नहा रही थी उस टाइम पे वो बाथरूम के अंदर थोड़ा सा पीक कर लिया था, लेकिन जो एडोनिस था उसका कोई भी ऐसा इंटेंशन नहीं था। लेकिन वो देखता है कि क्लोई के पूरे बॉडी में काफ़ी ज़्यादा घाव थे, मानो कि वो बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही थी, बोथ ह्यूमन से भी और इवन जो विच का कम्युनिटी था वहाँ से भी, क्योंकि उसने एक ह्यूमन को ट्रेन करके एक बहुत ही बड़ा टैबू को तोड़ दिया है। और फिर जो एडोनिस था वो काफ़ी रिग्रेट करता है और वो कहता है कि तुम चिंता मत करो, मैं बाहर जाके गार्ड करता हूँ और तुम जल्दी से नहा लो क्योंकि हमारे ऊपर कभी भी अटैक हो सकता है। और अगले ही मोमेंट पे हमें दिखाया जाता है जो क्लोई थी वो एकदम फूट फूट के रोने लगती है और कहती है कि Adonis thank you, thank you so much, तुम ही हो जिसके लिए मैं जिंदा हूँ, तुम ही वो एकमात्र रीज़न हो जिसके वजह से मैं अभी तक सर्वाइव कर पा रही हूँ इस वर्ल्ड में, थैंक यू सो मच। और हमें दिखाया जाता है जो एडोनिस था उसको अच-, अचानक से कुछ रियलाइज़ होता है और फिर वो अपना कंटिन्यूसली जितने मेमोरीज था वो सब ट्रांसफ़र करते रहता है, करते रहता है। और अगले ही मोमेंट पे जो समनिंग मैजिक था वो कंप्लीट होता है और वो मन ही मन कहता है कि I love you, I love you Chloe. और फिर हमें दिखाया जाता है एक बहुत ही बड़ा लाइट का फ्लैश आता है और वो जो फ्रूट था वो फाइनली एकदम से फूट के वहाँ से एक मैजिकल लाइट निकल आता है। और जैसी वो मैजिकल लाइट ब्लूम होना बंद होता है हमें दिखाया जाता है वहाँ पे क्लोई तो नहीं बल्कि पिंक हेयर वाली एक लड़की थी जो कि और कोई नहीं बल्कि डोरोका थी। गाइज अब तुम लोग ही बताओ, इतना कुछ होने के बाद भी एडोनिस क्लोई को नहीं बल्कि डोरोका को क्यों रिवाइव किया, क्यों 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 ऐसा उसने क्यों किया? और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म होता है। बहुत ही खतरनाक क्लिफ हैंगर में छोड़ दिया है, तो अगला एपिसोड देखने ज़रूर से आना। मिलते हैं अगले एपिसोड में, till then bye bye, stay safe.